Guys PC या laptop में flickering इश्यूज बहुत कॉमन हो गया है। तुम्हारे laptop में या PC में अगर फ्लिकर हो रहा है, लाइट ब्लिंक हो रही है, तो ये चांसेस है कि ये तुम्हारा hardware की वजह से या तो software की वजह से भी हो सकता है। तो बहुत सारे लोग रिकमेंड करते हैं तुम इसे सर्विस सेंटर में लेके जाओ, वहाँ पे कुछ पैसे खर्च करो, ठीक कराओ, या अगर वारंटी में है तो सर्विस अपनी उस पर करा सकते हो। लेकिन अगर तुम इस वीडियो पे आ ही गए हो तो मैं रिकमेंड करूँगा कि सर्विस सेंटर ले जाने से पहले कुछ जो है ट्रबल शूटिंग अप्लाई कर लो, ताकि हो सकता है कि तुम्हारा ये इशू रिजॉल्व हो जाए और तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, तो सबसे पहले जो ट्रबल शूटिंग से पहले मैं तुम्हें रिकमेंड करूंगा कि अगर तुम कोई PC यूज़ कर रहे हो, PC में ये प्रॉब्लम आ रही है, तो एक बारी जो केबल है तुम्हारी, सारी केबल्स हैं, तुम्हारी वीजीए केबल है, जो भी केबल यूज़ होती है, उसको एक बारी हटा के प्रॉपरली कनेक्ट करो। ठीक है, तो लूज़ केबल की वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है। अगर laptop में इशू है तो laptop में तुम्हें ये मेक श्योर करना है कि तुम्हारा जो एडाप्टर है वो फॉल्टी नहीं है, तो एक बारी फुल चार्ज करने के बाद एडाप्टर को हटाने के बाद laptop यूज़ करो और देखो कि क्या तुम्हें ये प्रॉब्लम अब दोबारा आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर ये इशू नहीं है तो अब हमारा सबसे पहला स्टेप ये है कि हम ये फाइंड आउट करें कि हमारा ये hardware का इशू है कि software का। तो उसके लिए सबसे बेस्ट तरीका ये है कि हम अपने PC या laptop को स्टार्ट करें सेफ मोड में। अगर सेफ मोड में ये तुम्हारा सही चलता है तो इसका मतलब है कि इशू तुम्हारा जो है software एंड से है, ड्राइवर एंड से है, ना कि hardware से। ठीक है, अगर ये तुम्हारा सेफ मोड में भी ठीक नहीं चलता है तो इसका मतलब ये hardware प्रॉब्लम है और उस केस में तुम्हें जाना पड़ेगा सर्विस सेंटर या किसी भी लोकल टेक्नीशियन के पास। तो चलो मैं तुम्हें स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि किस तरह से ये तुम्हें सारे स्टेप्स को अप्लाई करना है। तो अभी हम गाइज आ चुके हैं अपने स्क्रीन पे और यहाँ पे अब सबसे पहले हमें क्या करना है, जैसे मैंने बोला कि हमें टेस्ट करना है कि हमारा hardware प्रॉब्लम है या software. तो अब आप अपने PC या laptop को स्टार्ट करेंगे सेफ मोड में। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपने विंडोज सर्च पे क्लिक करना है, टाइप करना है M S config, system configuration आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और ये वाला बॉक्स ओपन होगा। यहाँ टॉप मेन्यू ऑप्शन में आपको क्लिक करना है बूट पे और यहाँ बूट ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे सेफ बूट को आपको चेक कर देना है। ठीक है, इतना चेक करने के बाद अप्लाई करो और ओके पे क्लिक कर दो। अब यहाँ पे रीस्टार्ट के लिए बोलेगा तो हम यहाँ पे रीस्टार्ट करेंगे और नेक्स्ट टाइम जो हमारा सिस्टम स्टार्ट होगा वो सेफ मोड में स्टार्ट होगा। तो हम यहाँ पे रीस्टार्ट करते हैं। तो अभी गाइस हमारा सिस्टम जो है रीस्टार्ट हो गया है और सेफ मोड में ऑन हो चुका है। तो अभी देखो यहाँ पे अब आपको चेक क्या करना है कि यहाँ पे क्या आपकी स्क्रीन फ्लिकर हो रही है, ब्लिंक हो रही है कि नहीं हो रही है। ठीक है, अगर नहीं हो रही है तो ये कंफर्म होता है कि आपका hardware सही है, आपके software एंड में या ड्राइवर एंड में ही कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, अगर यहाँ पे मान लीजिए अभी भी फ्लिकर होती है तो या तो ये आपकी रैम कहीं से लूज़ है या तो कोई hardware इशूज़ है, उसके लिए तो आपके पास फिर एक ही ऑप्शन है कि आप सर्विस सेंटर में जाके इसको चेक कराओ। लेकिन अगर आपकी स्क्रीन यहाँ पे फ्लिकर नहीं हो रही है तो नेक्स्ट जो आपको ट्रबल शूटिंग करनी है वो मैं बताने जा रहा हूँ। प्लीज़ मेक श्योर कि वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। और यार अच्छी लगेगी वीडियो, तुम्हारे हेल्पफुल होती है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब प्लीज़ कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहला काम जो हमें करना है, अपने विंडोज़ आइकन पे राइट क्लिक करो और यहाँ पे तुम्हें डिवाइस मैनेजर मिलेगा, उस पर क्लिक करो। डिवाइस मैनेजर ओपन होगा, यहाँ पे तुम्हें ढूंढना है डिस्प्ले अडाप्टर। डिस्प्ले अडाप्टर मिलेगा, इस पर डबल क्लिक करो और जो भी तुम्हारा यहाँ पे डिस्प्ले अडाप्टर में तुम्हारा ड्राइवर होगा, जो भी तुम्हारा ग्राफिक ड्राइवर होगा, वो यहाँ पे शो करने लगेगा। एम डी, एनवीडिया, इंटेल जो भी तुम यूज़ कर रहे हो, जो भी है उस पर तुम्हें राइट क्लिक करना है और अनइंस्टॉल डिवाइस कर देना है। अनइंस्टॉल डिवाइस करने के बाद दोबारा से अनइंस्टॉल पे क्लिक करो और उसके बाद हमें यहाँ से सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। लेकिन रीस्टार्ट करने से पहले अब हम सेफ मोड को हटाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए फिर से दोबारा आप क्लिक करो सर्च बॉक्स पे, टाइप करो एम एस कॉन्फ़िग और यहाँ सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन आएगा, इस पर क्लिक करो। टॉप मेन्यू ऑप्शन में बूट पे क्लिक करो और सेफ बूट को अनचेक कर दो, अप्लाई और ओके। तो अभी हमने क्या किया, अपने ग्राफिक ड्राइवर को अनइंस्टॉल कर दिया है और सिस्टम को दोबारा से नॉर्मल मोड में हम रीस्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रीस्टार्ट दोबारा क्लिक करेंगे, ठीक है। तो अभी स्क्रीन हमारी वापस नॉर्मल मोड में आ गई है। दोबारा से आप चेक करो कि आपका इशू रिजॉल्व हो गया है कि नहीं हो गया है। अगर अभी भी नहीं हुआ है तो अब नेक्स्ट तुम्हें एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि अगर कोई भी तुम्हारी एप्लीकेशन है, कोई सॉफ्टवेयर है, तो सबको तुम यार एक बारी अपडेट कर लो। अगर कोई भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, कोई भी तुम्हारा ग्राफिक को रिलेटेड कोई सॉफ्टवेयर है, तो सबको अपडेट कर लो। आउटडेटेड होने की वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है। प्लस अगर तुम कोई थर्ड पार्टी एंटीवायरस यूज़ करते हो, लाइक नॉर्टन है, मैकेफी है, एवीजी है, तो उसको एक बारी एग्जिट करके देखो, अनइंस्टॉल करके देखो। वैसे भी मैं रेकमेंड करता हूँ तुम इन थर्ड पार्टी एप्लीकेशन एंटीवायरस को ना यूज़ करके माइक्रोसॉफ्ट का जो डिफ़ॉल्ट सिक्योरिटी है उसी को यूज़ करो, जो तुम्हें फ्री में मिलती है और बहुत अच्छा काम करती है, ठीक है। उसको ट्राई करो, ठीक है। अब उसके बाद तुम्हें विंडोज़ आइकन पे राइट क्लिक करना है, जाना है सेटिंग्स पे, और सेटिंग्स में ओपन करने के बाद तुम्हें मिलेगा ऐप्स का सेक्शन। ऐप्स को ओपन करो और इंस्टॉल्ड ऐप्स पे जाना है। अब यहाँ पे रिसेंटली तुमने अगर कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है और तुम्हें लगता है कि उसके बाद ही प्रॉब्लम आ रही है, तो उस सॉफ्टवेयर को, उस एप्लीकेशन को तुम्हें यहाँ से ढूंढना है, ठीक है। उसको एक बारी ट्राई करो अनइंस्टॉल करने का, हो सकता है कि उस एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर की वजह से प्रॉब्लम आ रहा हो, ठीक है। उसको चेक कर लो। चेक करने के बाद और भी अगर कोई तुम्हें यहाँ पे एप्लीकेशन मिलती है, कोई सॉफ्टवेयर मिलता है जो तुम्हारे यूज़ का नहीं है, जो तुम नहीं जानते हो, उसको भी तुम्हें यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के लिए सिंपली तुम्हें थ्री डॉट पे क्लिक करना है, अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा और अनइंस्टॉल यहाँ से कर दो। नेक्स्ट फाइनली हमें अब क्या करना है, विंडोज़ आइकन पे दोबारा से राइट क्लिक करो, चूज़ करो डिवाइस मैनेजर।
और यहाँ पे डिस्प्ले अडेप्टर पे दोबारा से आना है और अपने जो भी अनइंस्टॉल किया था यहाँ पे ग्राफिक ड्राइवर इस पर राइट क्लिक करना है, उस पर अपडेट ड्राइवर पे जाना है, सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर पे क्लिक करना है। अगर कोई भी अपडेट है तो अपडेट कर लो, अपडेट करने के बाद रीस्टार्ट करो और I am pretty sure कि तुम्हारी प्रॉब्लम यहाँ से फिक्स हो जानी चाहिए। ठीक है, अगर इसके बाद भी नहीं होता है तो नेक्स्ट हमारे पास कुछ और भी सोल्यूशन है जो तुम्हें अप्लाई कर लेने हैं और उसके लिए तुम्हें अपने विंडोज़ सर्च पे क्लिक करना है और टाइप करना है एडवांस्ड, और सजेशन में तुम्हें मिलेगा व्यू एडवांस्ड डिस्प्ले इन्फो। अगर यहाँ से नहीं मिलता है तुम राइट क्लिक करके अपने डेस्कटॉप पे और डिस्प्ले सेटिंग में जा सकते हो और यहाँ नीचे आने पे तुम्हें एडवांस डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ आने के बाद जिस भी तुम्हारे स्क्रीन के साथ प्रॉब्लम है तो display adapter properties for display one वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। दो, दूसरा बॉक्स ओपन होगा, यहाँ पे मॉनिटर पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश रेट को तुम्हें चूज़ कर लेना है जो भी तुम्हारा प्रॉपर यहाँ पे आ, देखने को मिलता है। वैसे सिक्सटी हर्ट्ज़ रिकमेंडेड है और अगर ये hide mode that this monitor can not display वाला ऑप्शन आता है हाईलाइटेड, तो एक बार इसको भी चेक करके देख लो। उसके बाद अप्लाई करो, ओके करो, रेजोल्यूशन चेंज होगा, तुमसे परमिशन मांगेगा, येस पे करना, येस I want to keep the changes, और उसके बाद चेक करके देखो क्या तुम्हारा इशू रिजॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर इन केस ये सब सोल्यूशन को अप्लाई करने के बाद भी तुम्हारा इशू नहीं रिजॉल्व होता है तो एक बार ही ट्राई करो अपने सिस्टम को रिस्टोर करने का। तो उसके लिए क्या करना है, अपने विंडोज़ पे दोबारा से क्लिक करना है विंडोज़ सर्च पे और आपको टाइप करना है R S T R U I dot E X E और यहाँ पे ये run command R S T R U I वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करो। और देखो यहाँ मैंने कोई रिस्टोर पॉइंट नहीं बना रखा है क्योंकि मेरा ये वर्चुअल मशीन है, लेकिन अगर तुम्हारे एंड पे रिस्टोर पॉइंट बना होगा, I am very sure कि बना ही होगा, या तो तुमने खुद बनाया होगा या तो विंडोज़ भी ऑटोमेटिकली बना देता है, तो तुम्हें कई सारी यहाँ पे डेट देखने को मिलेंगी। ठीक है, उनमें से तुम्हें वो डेट चूज़ करना है जब तुम्हें लगता है कि तुम्हारा laptop या PC सही चल रहा था। उस डेट को सिलेक्ट करो, नेक्स्ट पे क्लिक करो और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा रीस्टोर होने में। रीस्टोर होने के बाद चेक करो कि क्या अब तुम्हारा इशू रिजॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। I am very sure कि अगर ये hardware का इशू नहीं था और software की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी तो तुम्हारा इशू अब जो है हंड्रेड परसेंट रिजॉल्व हो जाएगा। तो दैट्स ऑल गाइज, आज के लिए इतना ही। होपफुली ये सारे सोल्यूशन तुम्हारे लिए काम करेंगे, काफ़ी हेल्पफुल होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो यार वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी डाउट होता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।